लगातार होती बारिश के चलते शिप्रा नदी उफान पर है जिससे निचले शेत्र में जन जीवन प्रभावित हुआ है नदी के पास खड़े वाहन पानी में बहने लगे प्रिशासन ने जिसे क्रेन की मदद से बाहर निकाला शेहर में 24 घंटे से हो रही बारिश के कारण शिप्रा नदी उफान पर आ गई है इसके कारण रामघाट इस्थित तमाम मंदिर जल मगन हो गए है और शिप्रा नदी के चारों तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा है इसके अलावा शिप्रा नदी के उफान के कारण शिप्रा नदी के आसपास तमाम इलाकों में भी पानी भरा गया है यहाँ पर हालात ऐसे बन गये हैं कि लोगों को घरों में कैद होकर रहना पड़ रहा है शिपरा नदी के आसपास इलाकों में पानी भरा गया है जिसके चलते जन जीवन भी काफी प्रभाईत हुआ है यहाँ पर सलकों पर खड़े वहान तक पानी में भैग गया इसके बाद पुलिस प्रशासन की टीम ने बहर है वहानों को क्रेन के माध्यम से रोका और पानी से बाहर निकाला वही लोगों को नदी की और जाने से भी रोका जा रहा है यहाँ पर पुलिस प्रशासन का अलट हो चुका है